जालाउन में गदिनों कार से बच्ची को अगबा करने का संसनिकेज मामला संग्यान में आया था जिसको सुनकर पुलिस के पापा को खाना देने जा रही थी उसी समय बैगनार गाडी सवार युकों ने बच्ची को कीच कर अपनी गाडी में डाल लिया और चल पड़े तब ही लड़की की चीकू कार सुनकर रागीर गाडी रुबाने का प्रियास करने लगे अपरल करताओं ने अपने आपको फस्ता देख शायर के बाहर अलाइसी आफिस के पास बच्ची को गाडी से बाहर प्रेक दिया और चंपत हो गए इसकी सुचना पुलिस को मिली तो पुलिस ने गाडी को तलाशना शुरू किया कस्बे में जंगा जंगा लगे सीसी टीवी फुटेज खंगालना शुरू किया जिससे गाडी ट्रेस हो गई उसी की निशान देही पर फुलिस अफारल करताओं के नजदीक पहुंची और दो आरुपियों को गिरफतार कर लिया इस गड़ना का खुलासा करते हुए सीओ जालाउं संजा शर्मा ने बताया कि अभी तक आरुपियों ने कुछ नहीं बताया है फिलाल कुछ ताज जारी है और सिसी टीवी पूटेज के माध्धिम से और सर्विलांस टीम के मदद से दोनों अभीयोगतों को गिरफतार कर लिया गया और गाड़ी भी बरामत कर लिया जिला हर्दोई से मातर कुछ दूरी पर इसं Теперь जनिया मूँ गाउ के जूनियर स्कूल की हमें ऐसी स्किती दिखाने जा रहे हैं जिसको देखकर आप हैरान रह जाएंगे जब हमने ब्लाक सांडी हर्दोई के गाउं जनिया मों में इसे जूनियर स्कूल की सुवए 8 बजे परताल की तो सामने आया कि स्कूल में बच्चों से जहडू लगवाई जा रही है सभी रूम खाली पड़े हैं कोई भी टीचर पढ़ाने के लिए रूम के अंदर नहीं मिला सब आफिस ग्राउन में घूम रहते हैं और बच्चों की हालत तो आपको वीडियो में दिख रही है कि बच्चों की क्या हालत है बच्चों से जब हमने शिक्चा के बिचे में पाड़े आदी के बारे में कुछ पूछा तो बच्चे 10 और 12 का पहड़ा तक नहीं सुना सके इससे साफ जाहिर होता है कि शिक्चक केवल हाजरी भरने के लिए स्कूल में आते हैं और बच्चों पर जड़ा तभी ध्यान नहीं दे रहे हैं ऐसे स्कूलों पर जिलादिकारी तक अभी एसे को ध्यान देना चाहिए और ऐसे टीचरों पर सकते कारवाई की जाज़े जिससे शिक्चा वेवस्ता में कुछ सुदार आए पूर्ब बिलाग प्रमोग के भाई पर फाइरिंग पुलिस की सक्रियेता से बची जान हर दोए में सुर्चा के पूर्ब बिलाग परमोग के भाई मलियामो निवासी धननजय मिश्रा पर हुआ कातिलाना हमला बाईक सबार दोई नामी बदमाशों ने कोधवाली दिहाद थाना इलाके के फोखरी के निकट की पाइरिंग सफारी पर कई राउंड फायर जोंके तोधवाली दिहाद पुलिस ने संभाला मोर्चा पुलिस पर भी हमला वरों ने की फायरिंग पुलिस की गोली से एक बदमाश जक्मी किया लखनूरे पर पुलिस की सक्रियेता से बची धननजय मिश्रा की जान इससे पहले उनके भाई संजय मिश्रा की गोली मार कर हत्या की जा चुकी है जबकि धननजय मिश्रा पर ये दूसरा कातिलाना हमला हुआ है भाईक सबार एक बदमाश परार हो गया दूसरे की पहचान पुलिस ने सनी कश्यप के रूप में की है पच्छिस हदार का हिनामी है पकड़ा गया बदमाश इस मौके पर नीले शुपाद्याय अमित नीरच आदी लोग उपस्तित रहे शादी का जहांसा देकर मदर्सा संचालक ने एक साल तक किया नावालिक का चोशर गाउं में चौपाल लगा कर बनाये जा रहा दबाओ सूत्रों की माने तो चौपाल में नावालिक की आवरू की कीमत लगाए गई पचास हजार दबाओ बना कर ठाने में दिलाए गए रेप ना होने बालिक होने की एप्लिकेशन आरुपियों के अच्छी सांड़ गाउं के चलते तीन दिन बाद भी नहीं कराया गया नावालिक का मेडिकल परिक्षर नहीं कराया गया है वहीं सूत्रों की माने तो गाउं में चौपा लगा कर लड़की की आवरू की कीमत पचास हजार उपर लगाई गई है इतना ही नहीं दबाव बनाकर लड़की द्वारा लिखित अप्लिकेशन थाने में दिलाई गई है कि उसके साथ कुछ नहीं हुआ है और उसे बाली भी दिखाया गया है आरोपियों की अच्छी सांडगांट के चलते गरीब पीड़ित नावाली लड़की की कहीं भी कोई सुनवाई नहीं हो रही है अब देखना यही कि बेटी पढ़ा और बेटी बचाओ के नारे लगाने बाली योगी सरकार में इस नावाली कोई नहीं मिल पाता है या नहीं आप क्या करें नहीं करेंगे पर्षासन की तरफ से कोई कारभाई नहीं की जा रही है अब देखना यही कि प्रशासनी का अधिकारी मामले को संग्यान में लेते हुए को जोस कदम उठाते हैं या नहीं? अब नहीं रहा चोरों में पुलिस का कोई खौप सदरपुर छेतर में लगातार हो रही चोरियां बीती राथ एक ही गाउं में चार घरों में हुई चोरियां पुलिस नाकाम सीतापुर जनपत के सदरपुर ठाना चेतर में आए दिन लगातार हो रही चोरियां सूत्रों की माने तो सदरपुर ठाना पुलिस चोरों को दे रही बढ़ाबा इसलिए नहीं थम रहा है ये चोरियों का सिल्थिला चोरों के आगे पुलिस दिख रही निर्बल थाना सदरपुर के पड़रिया गाउं में बीतिरा चार घरों में लाकों की हुई चोरी यह है योगी की पुलिस जो डर रही है चोरों से नहीं हो रही चोरों पर कोई कारवाई रामेंदर कुमार मौरिया आशिश कुमार कलूराम सुरेंदर यादब तही चार लोगों के यहां लाखों की चोरी हुई है नगदी सहित लाखों के जेवरा सामान हुआ चोरी सदर पुर्थाना चेतर में आई दिन लगातार हो रही चोरियां अभी तक एक भी चोरी का नहीं हुआ खुलासा